उन्नों जन्पत के नगर पंचायत मोहान वे हसन गंज शेतन में बेते के सालों से नकली सिमन्ट का काला कारोबार अधिकारियों के मिली बगत से कुछ फलफूल रहा है। इस अवेद फैक्टरी पर जब मेडिया वे गरामिनों का दबाव बढ़ने लगा तो तब पुलिस ने कारवाही करते हुए हजारों बोरी नकली सिमन्ट बराबत किया है। जिसमें कई लोगों पर नामजद मुकदमा पंजेकरत भी कराया गया है। वहीं गरामिनों का कहना है कि जो असले कारोबारी थे उनको आज तक नहीं आई और बेगुनाव को जेल बेच दिया गया। पूरा पूरा जितना बताया कि उतना माल लगाया हमने कितने समान लिया थे सामान लंचम पूरा समान वहीं उठाया हमने। किसके दुकाल से अर्पित टेटल के आज है। माले को निशका पूरा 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 प्ता अब यह भाई आमको नहीं आने मालें श्रीमिन गरबार थी। किसा अर्पर पूरा पूरा हमने श्रीमिन गरबढ़ई बताया करबार रहे हम राकी समझा उसमें। अब किसे अधिकारजी से एधिकारजी से है। अब यह सब कहीं आजित कर आज कर सकारें गये। कि इडियम कारई गये। कुछ दिन के अंदर हपते 15-20 दिन में उनके स्लेब गिर रहे हैं कौन-कौन लोग है इनका इनक्सान हुआ और इस ते वान कहां सरीदा गया है कि यहां पर एक इमाम चौक पर पहले मकान में स्लेब डाली गई जो वनीज दिन के अंदर खुली उसका चज्जा अचानक गिर गिया वो गरीब जो परदा मनती योजना के तहद अपना मकान मना रहा था उसकी वनीज दिन में स्लेब गिर जाएगी मैं यहां के अध्याच हू उसको साहेता के लिए में आठ्वेशन देता हूं तो मैं मैंने अगर उसके वहां पर देख ले जाके तो हमारे पाई इल्दाम है कि हम उनसे पैसा मांगते हैं दूसी चीज यहां पर दो घर की सिलेब और गिरी जो महला रोजन है महां पर एक सिलेब गिर गई और यहां पर टंकी के पास एक मकान है उसके सिलेब चिटक गई कई सिलेब गई उन पर नुकसान हुआ है तो हमने उसकी आवाद उठाई या उससे कुछ बात आशवाशन दिया तो उसके लिए हम काम कर रहे हैं और उनके लिए हमने अप्लिकेशन कई जगा दिलवाई है तो इसमें जिनता है जो उनके साथ कुछ बैट के बात कर लीजे उनका जो नुकसान है नुकसान दे दीजे यहां पर यह नकली सीमिन का धंदा बहुत पहले से चलना है इससे पहले यहां पर कबालपूर में एक जखीरा पकड़ा गया जिसमें डूब्लिकेट सिमिन सबको पता है यहा लोगों खड़ा करके अगर आप उनसे सानबोती हाजिल करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं हमारे पर इल्दा में कोई असीवा इल्दा में लगाने दो कुछ नहीं होता है अपने जनता की आवास उठाने के लिए आपने कहीं बहुत अधिकारों के पास जा करके बात रखी है अब физ–––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––– तो तूत को पपू गुपता वह सामान लिया था है कम से कम चार लाग का और चार लाग का सामान लिया था उसमें से पंचान दे बोरी खरीदी थी और जो है 72 बोरी अभी भी भी हमाया पास लगी एथा उसमें वो घालाख मिली हुई है इसलिए जो है सारा मकान खराब दिल एडिया इसमें राक मिली खराब सिरिमृंट है तो मकान गिर गया उसे गिर रहा सब पूरा कालोनी ड्हायलाइग कि लीधिल थी माकिप अपने पास लगा है कि बाड़ अमने जेवर गहना सब बेच के हमने सचा अच्छ घर बना ले रहने साधान हो जा लेकिन सब पूरा गिर गिर रहा एक चाइट किया खिया अच्छी अधिया डिलेकिन कोई सुनुवाई नहीं ने चेर्मेंच सब बंने सब और अब बंती लेकिन हम लोग को पता नह प्रेटेटियस है। भीया आपकी दुकान किस नाम से है और आपका नाम वहुआ पूरा पूरा पारिचाय क्या है। हमारे दुकान और टेड़र्स के नाम से है हमारा नाम है पपो-गुत्ता मोहान के मुझेम निवासुन हैं 56 और हमारे बाबा दाजाधा भी यही यहीं लंबे समय से नकली से कंधिर Martin Russell रहा कि वह कमान पुर के लोग थे वह जो है बाहर के ठेकेदार आते इव उसके बनवाते थे अपने ठेकेदारी काम कराते ते और ऑज लोग चले गए उनक्अ हेक्टरी भी पकड़ गई थी शब तब से तो कोई काम कर नहीं रहा पुलिस कारवाई की है, अब तो काम बंद है, करीब चार पांच महिने से नहीं हो रहा हूँ हाँ, हमारी जानकारी में आया, मगर वो जो है, मैटेरियल कम मिला रहे थे और इसलिए उनका एक कादमी का छज्जा गिरा नहीं लटक गया, उसमें उसने साथ फुट की देवाल उठा दी और चार से स्कॉार फिट में केवल एक कुंटल चालिस किलो सरिया डाली, और उस तीन फुट का छज्जा निकाल दिया, उसमें उसने जो है, साथ फुट उपर देवाल उठा दी, इसलिए छज्जा जुग गया, और दूसरी कोई सिकाईत नहीं आई, आपके हाँ जिन दु क्या मामला है, चेर्मेन साहब आपके उपर इसलिए आउरोप लगा रहे हैं, क्यों लगा रहे हैं? चेर्मेन साहब भाजपास तालूग रखते हैं, ना पार्टी के कोई कारी करता है, ना पार्टी में इनका कोई पद है, तो चेर्मेन हिंदो मुस्लिम के विवाद को ब्रहावा देने प्रास कर रहे हैं? हाँ, चेर्मेन के यही नजरिया है, कि यहाँ पर विवाद पैदा हो जाए, जिससे हमारे आगने वाले एलेक्षन में हमको उसका प्राफिट मिले। मुहान के, आप कालोनी मिली थी? हाँ, ढायला की, बनवान आई लिया था, सिलेप पड़ रही थी, बजजरादेर में सिलेप सफटने लगी, तो हम उनके पास फून किया, वोई पपू गुपता के पास, कि ये जो है, अपना स्री मिन्ट देखो है कि कितनी, तुमने खराब हमको दे दी, तो कहिन कि हम तो नहीं आएंगे, हमारी स्री मिन्ट भरवा के भेज दीजिए, तो हम का इसे कैसे हमारा माटेरियल फसा है, हम इसे स्री मिन्ट नहीं भेजेंगे, तो फिर पैसे वापस की कि उन्हें नहीं कुछ नहीं वापस कि ही स्रीमिंट लगी है सत्तर और दूबहत्तर बोरी हमाई दर्वाजे लगी है हाँ वापस मांग रहे हैं मगर हमने दिया नहीं हम पुलिस को बेर बेर भेज रहें सिपायों की जाओ उनको बुलायक लाओ चौकी पर हम लोग डर के वज पूरी नकली है लोगों मकान गिरे हुए है किसी को नुकसान नहीं हमाई के तो जैसे सिट्रिंग खोल लेकि हीन किलाव खोल के देखें बच चज्जा नीचे आए गया गया थे नौ दिन नो दिन के बाद खोला थे हाँ चज्जा नीचे गिर गया अगर आगे सुनवाई न यह नहीं मिला आप लोगों को क्या करेंगी अप कहीं और बढ़ेंग फिर कहीं नहीं बढ़ेंग तो है हमाईता सब पैसा डूब गया सब कौन मुश्किलों सम सबू किया अपने रोगा अपने चेर्वन को बताया आपके चेर्वाइन जो है आँ उनको भी बताया कोई नही सब कितने पैसे की ढाइसर लाक रूपया मिला था जी बन गई थी मतलब सिवोक। श्री मिंट ने जो है उसने गलत दे दी सब हमारी स्लेफ जो है सब चिटीक गई हुह है सब फट गई है शिलेफ हमारी कशा अब टूब की हाँ से लिया था अपरके जी इस कीतने पईसा लिया था उनके खेसे बहुत से सामार सर्या मौरंग इती सब लिया था सामार शुरी मिल्स सब वही साल थी पैपो कियां से प्रकभी आठें जी हां नकली बेस्टे तब तो मतलब से अपसलेप पहट शुट्डिक फट गई है और सब किनारे से सब पानी आ रहा है हाँ कितने लगए मकान गिरें हें वहाँ कम से कब क्या नोगों को है यहस्ट बश्काइब कर तब मिलीन जीब इसुआ कई सिकायत किया कही अब सिकायत केहें άप में हो रहे वहाँ इने कोकुछ सुओनि बैस जीनल्लु पाइं शब चार्सो भीच चल hierarchy ॹा शाफ